रेफ्रिजरेटर तो सिर्फ एक चीज़ है ना वो घर के अंदर। अब आप सारी चीज़ों को देख लें, अवन को देख लें, माइक्रोवेव अवन को देख लें, रेगुलर अवन जिसमें बेकिंग अवन है उसको देख लें, या फिर आप जो इवन आपके गैराज में कोई अगर गैराज डोर ओपनर है उसको देख लें, वो सारी चीज़ें बहुत मिलके बहुत सारी बड़ी कहानी बन सकती है ना। और फिर उसके अलावा घर ख़ुद अपना पूरा घर, उसके अंदर कितनी एनर्जी एफिशिएंसी है कि कितनी वो अगर उसको एयर कंडीशनर कर रहे हैं आप उसको घर, कमरे को या घर को, तो वो ये तो नहीं कि बाहर से कोई गर्मी आ रही है अंदर, उसकी वजह से आपका एयर कंडीशनर मुस्तकिल चलता रहता है। अब बाज़ मैंने देखा है ये कभी कई जगह कि ये जो रेफ्रिजरेटर होते हैं ना, इनके अंदर देखें आप बहुत सारी आइस जम जाती है अंदर फ्रीज़र के अंदर। उसका मतलब क्या हुआ? उसका एक बड़ी आसान सा मतलब है कि आपके जो थर्मिस्टर है ना, जो थर्मोस्टेट जो है वो सही काम नहीं कर रहा, वो आप इतना ठंडा कर रहा है कि मुस्तकिल मॉइस्चर उस पर जमता जा रहा है। तो उसका मतलब है कि आपका रेफ्रिजरेटर कॉन्स्टेंटली चल रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर एफिशिएंसी एफिशिएंटली इस्तेमाल हो, अगर वो ज़्यादा खोले बंद ना करें तो रेफ्रिजरेटर थोड़ी देर चलता है फिर बंद हो जाता है खुद ही, जब तक कि वो उसका टेम्परेचर ऊपर ना हो, फिर दोबारा ऑन हो जाता है। लेकिन अगर वो मुस्तकिल चलता रहे, अगर थर्मोस्टेट ख़राब हुआ तो मुस्तकिल चलता रहेगा। तो कई दफ़ा मैंने देखा ऐसे रेफ्रिजरेटर्स के अंदर जहाँ पे थर्मोस्टेट की ख़राबी की वजह से कॉन्स्टेंटली रेफ्रिजरेटर चल रहा है चौबीस घंटे, और इसमें तो बहुत ज़्यादा एनर्जी इसके इनकी इस्तेमाल होती है। तो उसको वो एक छोटे छोटे प्रॉब्लम्स हैं जिनको समझ के उसको ठीक करना चाहिए। लेकिन मैं इस, इस मॉड्यूल में हम बात करेंगे पूरे घर की, तो Home Energy Audit की जैसे मैंने बात की थी ना, तो Home Energy Audit में सारे घर का देखेंगे कहाँ से गर्मी आ रही है, कहाँ से गर्मी बाहर जा रही है, वो ताकि वो फिर उसको बैलेंस कर सकें, जो कुछ ठीक करना है वो ठीक कर सकें। मैंने जब अपने घर में सोलर सेल लगाए थे ना, तो सोलर सेल के वहाँ पे ये होता है कि आप फ़र्ज़ कीजिए कुछ पैसे दें सोलर सेल परचेस के लिए, तो स्टेट जो है वो आपको आधे पैसे वापस कर देती है कि जी आप आपको बहुत शुक्रिया कि आपने एनवायरनमेंट को का, पे काम करने के लिए अपने घर में सोलर सेल लगा लिए, ये पचास फ़ीसद आपकी रियायत होगी। लेकिन उससे पहले लग, लगाने से पहले और राय रियायत देने से पहले वो आपको और पैसे देते हैं, कहते हैं ये अच्छा ये पाँच सौ डॉलर ले लें और सारे अपने घर का इंस्पेक्शन कर लें, और इंस्पेक्शन करके देख लें कि कहाँ कहाँ से लीक हो रही है, उसको फिक्स कर लें। ये पाँच सौ डॉलर उसके लिए ऊपर से उन्होंने दिए। और उसके बाद अगर वो सब वो पास हो गया ना कि ये लीक नहीं हो रही ज़्यादा या कुछ नहीं हो रहा, फिर वो आप लगा लें, फिर उसको आधे पैसे स्टेट वापस कर देगी। तो ये कितनी बड़ी बात है। तो वो वो कैसे ऑडिट कैसे करते हैं उसके बारे में मैं इस मॉड्यूल के अंदर मैं दिखाऊंगा। तो ये घर है। अब मैंने आपको इंफ्रारेड कैमरे की बात पहले की थी। अब कैमरे जो नॉर्मल कैमरा होता है या आपके आईफोन में कैमरा या एंड्रॉयड में कैमरा जो भी लगा हुआ है, वो लाइट से चलता है ना, लाइट आती है, वो सीसीडी उसमें होती है जिससे जाके लाइट लगती है, फिर उसकी इमेज बनती है, वो आप देख सकते हैं। तो लाइट लाइट के अलावा इंफ्रा ये आप यूवी कैमरा भी ले सकते हैं, आप इंफ्रारेड कैमरा, दोनों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है ना जो मैंने पहले आपको समझाई थी सोलर सेल स्पेक्ट्रम के अंदर। तो इंफ्रारेड का भी वही है, वो भी लाइट है एक तरह की, तो उसके सेंसर भी इसी तरीके से होते हैं जैसे लाइट सेंसर होते हैं। तो वो आप उसको उसको उससे सिर्फ गर्मी ना, इंफ्रारेड का मतलब गर्मी, राइट, उससे सिर्फ गर्मी देख सकते हैं कहाँ ज़्यादा गर्म है कहाँ ज़्यादा कम गर्म है, और इस हिसाब से आप तस्वीरें ले सकते हैं। अब ये लेफ्ट साइड पे और मिडल वाला जो है ना, दोनों आप देख रहे हैं, ये कैमरास हैं जो आप बिल्कुल ऐसे गन की तरह उसको शूट करें तो आपको पूरी पिक्चर नज़र आ जाएगी कि कहाँ ज़्यादा गर्मी है कहाँ ज़्यादा कम है। जहाँ जहाँ रेड नज़र आ रहा है ना इसमें, इसका मतलब वो हिस्सा ज़्यादा गर्म है। अब वो एजेस पे देखें या ऊपर देखें, राइट हैंड साइड वाली पिक्चर के अंदर जो विंडोज़ हैं, विंडोज़ में तो सिर्फ ग्लास होता है ना, कोई इंसुलेशन नहीं होती, तो उस विंडो से काफ़ी गर्मी बाहर जाती है, बाहर से अंदर आती है या अंदर से बाहर चली जाती है, तो वो लीकेज के स्टॉप होते हैं। ऊपर वाला देखें, ऊपर वाले सेक्शन में इसमें काफ़ी लीकेज है क्योंकि गर्म जितनी हवा होती है ना वो ऊपर चली जाती है। ये सर्दियों के दरमियान की बात कर रहा हूँ, तो गर्म हवा जो है हल्की होकर ऊपर चली जाती है, तो ऊपर वाला कमरा जो है वो ज़्यादा गर्म हो जाता है, तो वो वहाँ से फिर लीकेज ज़्यादा शुरू हो जाती है। जैसे आप देखेंगे इस तस्वीर के अंदर ऊपर काफ़ी रेड और येलो है, जितना भी ब्लू है, डार्क ब्लू है, इसका मतलब वो एरिया ठंडा है, इसका मतलब वहाँ पे या तो हीट पहुँच ही नहीं रही, वो तो एक अलग कहानी है, या पहुँचती है तो वहाँ से लीक नहीं होती। तो ये बाहर से हो रहे हैं तो सिर्फ लीकेज की इसकी नज़र आ जाती है। तो ये बहुत सारी जगहें इसमें आइडेंटिफाई करते हैं जिसमें वो जो घर घर की जो कंस्ट्रक्शन में जो चीज़ें हैं उसके अंदर कहाँ कहाँ से ये हीट लीक, लीक हो सकती है। तो ये तस्वीर के अंदर आप देख लें कि ये सारी चीज़ें जहाँ जहाँ से लीक हो रही है वो वहाँ वहाँ से नज़र आ रही है। ये कंस्ट्रक्शन मैं वहाँ की बाहर की बता रहा हूँ क्योंकि हमारी कंस्ट्रक्शन थोड़ी सी मुख्तलिफ होती है, हमारे कंस्ट्रक्शन मटीरियल मुख्तलिफ होते हैं। हम वो या बाटे की ईंटें इस्तेमाल करते हैं या फिर सीमेंट की ईंटें इस्तेमाल करते हैं, उनके लिए बिल्कुल दूसरी कहानी होती है। उनकी इंसुलेशन, उनकी जो कंस्ट्रक्शन होती है, घर में फ्लैट जो डालते हैं ना हमारे पास, लेकिन आप अगर मरी में जाएंगे या कोई भी ऊपर वाले इलाके में जाएंगे वहाँ पे ये होगा कि छतें ऐसी होती हैं। क्यों? क्योंकि बर्फ़ पड़ती है, तो सिर्फ इस वजह से बर्फ़ जो है नीचे जा सकती है, वरना तो बर्फ़ जमती चली जाएगी। अगर लाहौर में कभी कोई बड़ा बर्फ़ का तूफान आए ना तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा, क्योंकि सारी छतें फ्लैट हैं, वो सारी ऊपर जमा होती जाएंगी और फिर वो केव इन भी कर सकती हैं। इस दफ़ा कैलिफोर्निया, इस दफ़ा के 2023 के अंदर कैलिफोर्निया में 600 इंच बर्फ़ पड़ी है एक जगह पे।
पूरे बल्कि एक बहुत बड़े इलाके में कैलिफोर्निया में, और वहाँ पे यही हुआ है कि इतनी बर्फ़ पड़ी थी कि सारे के सारे घर जो हैं वो बैठ गए, क्योंकि इस तरह से भी उनकी रुकावट नहीं हो सकी, इतनी ज़ोरदार बर्फ़ पड़ी है। तो अगर फ्लैट रूफ होती तो फिर तो बिल्कुल सबका ही काम हो जाता। तो वो बहरहाल उसके दिमाग में रखें कि इनकी कंस्ट्रक्शन हो, ज़्यादातर लकड़ी की कंस्ट्रक्शन है, उसके ऊपर वो इंसुलेशन लगाते हैं और जिसके बाद उसको उसको समझना पड़ता है कि कहाँ से। अब ये देखिए, ये जो डोर्स वगैरह से जो जा रही है ना, ये जितने भी क्रैक्स वगैरह हैं राइट हैंड साइड पे देखें तो ये चालीस फीसद एनर्जी सिर्फ उन क्रैक्स से निकल जाती है। वो जैसे ये छत है और ये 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 है, इनका जो जंक्शन होता है ना उस पर देखें तो ज़्यादातर उसमें भी आपको रेड नज़र आएगा, उस वहाँ से भी नज़र आएगा। तो फिर वहाँ पे जाके उसको एक स्पेशल कंपाउंड स्प्रे करना पड़ता है, तो फिर वो सील हो जाता है, तो वो सीलिंग की काफ़ी उससे आसानी हो जाती है। तो इसको, इसी चीज़ को अगर आप थोड़ा सा कलर में देखें तो ज़्यादा आसान हो जाएगा। ये कहाँ वॉल से कंडक्शन थर्टी फाइव परसेंट जो है वो heat loss through the uninsulated walls. So जितने भी दीवारें हैं ना, वो अगर उनकी सही से इंसुलेशन नहीं होती तो तीस से ज़्यादा फीसद एनर्जी वहाँ से चली जाती है। फिर मैंने आपको बताया था कि विंडोज़ जो हैं, जो विंडो पेन होते हैं, एक अगर वो सिर्फ एक लेयर का विंडो है जिसमें सिर्फ एक शीशा लगा हुआ है, तो वो तो बिल्कुल रोकने के लिए बिल्कुल बेकार है, हीट अंदर से बाहर, बाहर से अंदर बड़ी आसानी से आ सकती है। तो वहाँ अब वहाँ पे उन्होंने डबल पेन विंडो शुरू कर दिया। डबल पेन विंडो से क्या होता है, और फिर बीच में से वो वैक्यूम कर देते हैं, उसमें से हवा निकाल देते हैं। तो इसका मतलब हवा निकल गई तो ना तो कंडक्शन हो सकता है ना कन्वेक्शन हो सकती, ठीक है। कंडक्शन के लिए सॉलिड की ज़रूरत है, बीच में कुछ भी नहीं है। कन्वेक्शन के लिए गैस की ज़रूरत है, बीच में कुछ भी नहीं है। तो बीच में बिल्कुल वैक्यूम है, तो वो हीट जो है यहाँ से यहाँ क्रॉस नहीं कर पाती उसको, विंडो को, सिर्फ रोशनी चली जाती है, रोशनी का कोई मसला नहीं होता, लेकिन हीट जो है आगे पीछे नहीं जा सकती। एक बड़ी अच्छी बात है इसके अंदर। तो वो उससे काफ़ी एफिशिएंसी पे काफ़ी इफेक्ट पड़ता है, काफ़ी बेहतर हो जाती है। तो वो ये नहीं कि आप विंडोज़ को कम कर दें, विंडोज़ होना बहुत अच्छी बात है, सर्दियों के लिए सारी रोशनी आए उसके अंदर, गर्मियों में आप दरख्त लगाएं, मैं अभी बताऊंगा आगे जाके पैसिव इंसुलेशन कैसे करते हैं। लेकिन बाकी चीज़ें, बाकी जो विंडोज़ है ना, उनको ज़रा एहतियात से देखना पड़ता है, अगर ज़्यादा लगी हो तो ये कि कोई अच्छी क्वालिटी की विंडोज़ हों, और ये कि उस उस जगहों पे जहाँ पे ये मसला है, अब मतलब लाहौर में शायद इसकी इतनी एहतियात करने की ज़रूरत ना पड़े क्योंकि टेम्परेचर ज़्यादातर मॉडरेट ही रहता है, लेकिन अगर आप मरी में जाएंगे या अगर आप नीचे सिंध में जाएंगे जहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा है, जहाँ पे सर्दी बहुत ज़्यादा नॉर्थ के अंदर, वहाँ पे फिर इन चीज़ों का थोड़ा सा ज़्यादा ख्याल करना पड़ता है क्योंकि टेम्परेचर डिफरेंसेस जो हैं बाहर और अंदर के ज़्यादा हो जाते हैं। अब ये देखें, ये एक इमेज है, अब इसमें देखें आप, ये ये खिड़कियाँ जो हैं ये ब्लू हैं।
इसका मतलब ये कि खिड़कियों के जो मटीरियल है वो अच्छा है, वहाँ से हीट लीक नहीं हो रही। हीट कहाँ से लीक हो रही है? सारी की सारी ऊपर से लीक हो रही है। इसका मतलब ये कि आपकी जो इंसुलेशन जो ऊपर है छत पे वो इतनी अच्छी नहीं है, तो सारी की लीक जो है वहाँ पे सारी गर्म हवा जो है, गर्म जब होती है ऊपर चली जाती है हल्की होके, और वहाँ जमा हो जाती है, वहाँ से सारी हीटिंग जो है वो हीट जो है उसकी लीक होना शुरू हो जाती है। तो वो ये अब ये सिर्फ एक तस्वीर से पता चला कि जी वो हीट जो लीक हो रही है आपकी छत पे, तो आपको इंसुलेशन ज़्यादा करनी चाहिए। तो आप कोई सौ दो सौ डॉलर लगा के उसमें आपने इंसुलेशन पूरी कर दी, वो आपकी हीट बन, बनना बंद हो गई सिर्फ एक तस्वीर से। वहाँ पे इंफ्रारेड कैमरा अगर आप ख़रीदना चाहें तो ख़रीद भी सकते हैं, लेकिन आप किसी भी अप्लायंस स्टोर पे जाए ना, वो आपको रेंट कर दे देगा, दस डॉलर का एक दिन का रेंट है, आप जाके उसको ले आएँ, दो चार तस्वीरें ले लें और देख लें कहाँ से हीट निकल रही है, और उसको आप जाके उसका फिक्स कर दें, सब अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। तो ये हम हमको तो चूँकि स्टेट ने पैसे दिए थे कि भाई आप किसी टेक्निकल पर्सन को हायर करें, वो फिर तस्वीरें लेके सब बताएगा कहाँ कहाँ आपको पैच लगाना है, फिर एक दूसरे को दूसरे आदमी को हायर करें, फिर वो जाके सारी लीक बंद करेगा, फिर तस्वीर लें, फिर देखें हाँ जी ये ठीक है अप्रूव हो गई। तो वो उन्होंने जो हमने सोलर सेल लगाए तो उसके आधे पैसे दे दिए। अब सोलर सेल इतने महंगे होते हैं कि उसके आधे पैसे मिल जाएं तो बहुत बड़ी बात हो जाती है। तो इस वजह से हमने बहुत मेहनत करके सारी लीक्स जो थी उनको फिक्स करके बिल्कुल अप्रूव किया, तो काफ़ी बचत हो गई उस सिलसिले में। ये दोनों देखें, ये सर ऑब्वियसली नीचे देखें बर्फ़ पड़ी हुई है यहाँ पे ना, तो ये सर्दियों वाली जगह है। अब ये लेफ़्ट साइड पे वही चीज़ है जो राइट साइड पे, वही आधे मकान में इंफ्रारेड कैमरा है और आधे मकान में विजिबल लाइट कैमरा है। अब देख लें कहाँ से वो यहाँ पे सारी, एक तो दीवार से लीक हो रही है, वो तो पिंक आ गया वो उसमें, छत में लीक नहीं है यहाँ पे, छत में बिल्कुल अच्छी इंसुलेशन है। खिड़कियाँ जो है वो उसकी मटीरियल ठीक नहीं है, उनको मटीरियल को ठीक करना पड़ेगा। तो वो ये कंपैरेटिवली आपको इस तरह की इंफॉर्मेशन मिल जाती है। अब घर में हीट आती कहाँ से और जाती कहाँ से? घर में जो हीट आती है वो हीट, ये सर्दियों की बात कर रहा हूँ, ठीक है। एक तो हीटिंग के लिए अपने जो आपने हीटिंग की, गैस से हीटिंग की, लकड़ी से हीटिंग की, जो भी हीटिंग की वो आती है। एक आपके अंदर इंटरनल, इंटरनल क्या मतलब हुआ, आप आपके अंदर रेफ्रिजरेटर चल रहा है ना, तो रेफ्रिजरेटर की जो मैंने बात की थी पहले कि कुछ ऐसी हीट होती है जो आपको ज़ाया करनी पड़ती है, नेचुरल प्रोसेस है, तो वो जो ज़ाया हुई वो घर के अंदर ही जाएगी, बाहर तो नहीं जाएगी। अब ये भी एक मज़े की चीज़ है। अब जिस एक कमरे में मैं जहाँ अभी ठहरा हुआ हूँ वहाँ पे एक बड़ा सा रेफ्रिजरेटर है, उस रेफ्रिजरेटर से इतनी गर्मी आती है कि मैं उसे महसूस कर सकता हूँ कमरे के अंदर। तो वो अब आपने अब फ़र्ज़ कीजिए ज़्यादा गर्मी जब होगी तो उस कमरे में एक एयर कंडीशनर भी है, उसको चलाएंगे, तो एयर कंडीशनर को चलाना और ये रेफ्रिजरेटर की हीट वो फिर वेस्ट हो जाती है, दोनों चीज़ें मिलके। तो उसका थोड़ा सा रेफ्रिजरेटर कहाँ रखना है उसकी थोड़ा सा ख्याल करना पड़ता है। तो वो इंटरनल हीट बहरहाल वो होती है। फिर सोलर जो जितना भी सूरज पड़ा आपके घर पे उसमें जितनी हीट आई, तो वो तीन मिला के सारी हीट गेन जो होती है जो घर के अंदर आती है। फिर हीट लॉसेस जैसे बताया पैंतीस फीसद लॉसेस जो हैं वॉल्स के होते हैं, दीवारों के होते हैं, roof, windows, ventilation, floor, doors, ये सारे मिला के सौ फीसद इनको होते हैं। तो इन दोनों को बैलेंस करना पड़ता है कि कितनी हीट आ रही है, कितनी हीट जा रही है। अगर हीट ज़्यादा जा रही है तो आपकी वेस्टेज है, तो उसको फिर सही करना पड़ता है कि कोई इस तरह लगा के किसी तरीके से उसको सही किया जाए ताकि वो पता चले कि भाई जितने जो तो हमने जो पैसे डाल रहे हैं वो कुएं में नहीं डाल रहे हैं, बल्कि उसका अच्छी तरीके से एफिशिएंटली उस हीट का इस्तेमाल हो रहा है।